फ्रेंड्स, C-Language सीखने की सीरीज़ में आज हम देख रहे हैं हमारा लेक्चर 25, जिसमें हम सीखेंगे कैसे फाइल में राइटिंग करते हैं, यानी writing in a file in C language. इससे पिछले वीडियो में हमने देखा था कि फाइल हैंडलिंग क्या होती है। हमने देखा था कि हमारे प्रोग्राम को रैम में मेमोरी मिलती है और हमारे प्रोग्राम के अंदर वेरिएबल्स होते हैं, पर वेरिएबल्स के अंदर जो डेटा रहेगा उसकी एक लाइफ होगी। वेरिएबल कभी भी प्रोग्राम की लाइफ से ज़्यादा एग्जिस्ट नहीं कर सकते, क्योंकि जब प्रोग्राम स्टार्ट होता है, रैम में आता है, तभी प्रोग्राम को रैम, रैम में मेमोरी मिलती है और तभी जो प्रोग्राम के अंदर वेरिएबल्स बनाए गए होंगे उनको मेमोरी मिलती है। तो वेरिएबल में अगर हम डेटा रखकर ये सोचें कि ये डेटा परमानेंटली स्टोर हो गया तो हम गलत हैं। डेटा को अगर हमें परमानेंटली स्टोर करना है तो सेकेंडरी स्टोरेज में स्टोर करना है, जैसे कि हार्ड डिस्क, जहां पे डेटा हम परमानेंटली फाइल के अंदर स्टोर कर सकते हैं। अब फाइल के अंदर स्टोर करने के लिए हमें प्रोग्राम में ऐसा कोड लिखना पड़ेगा जिससे कि हमारे वेरिएबल्स का डेटा फाइल के अंदर चला जाए, यानी जो इस वेरिएबल में रखा है वो कॉपी हो जाए किसमें, इस फाइल में। उससे क्या होगा, हमारा प्रोग्राम अगर एंड भी हो जाएगा तो ये वेरिएबल डिस्ट्रॉय हो जाए, कोई दिक्कत नहीं है, हमारा डेटा हम पहले ही फाइल के अंदर रख चुके हैं। अब कभी दोबारा अगर प्रोग्राम स्टार्ट करेंगे और हम चाहेंगे कि इस फाइल का कंटेंट वापस से इस वेरिएबल में आ जाए तो ऐसा हम कर सकते हैं। देखने वाले को ऐसा लगेगा कि इस वेरिएबल में ये डेटा हमेशा से थे और वेरिएबल कभी डिस्ट्रॉय हुआ ही नहीं था, जबकि सच्चाई ये नहीं है। इसके लिए हमने पढ़ा था एक फाइल नाम का डेटा टाइप बना हुआ है पहले से, जो stdio.h header file के अंदर डिक्लेयर्ड है। तो ये जो स्ट्रक्चर पहले से बना हुआ है इसका नाम है फाइल। हम इसे फाइल नाम से पहचानेंगे। हालांकि हमें इसकी बहुत डिटेल में अभी जाने की ज़रूरत नहीं है। हम अभी एक पहला प्रोग्राम बनाते हैं। बहुत सारी छोटी-छोटी चीज़ें फाइल हैंडलिंग में मुझे आपको बतानी है, पर मैं सीधे पहले आपको एक प्रोग्राम बनवाना चाहता हूं जिसमें कि हम फाइल के अंदर कंटेंट राइट करें। उसके बाद हम ये बारीक से बारीक कॉन्सेप्ट्स भी आगे के लेक्चर्स में कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम एक प्रोग्राम बनाना चाहते हैं जिसमें हम, अ, यूज़र, अ, पहले तो हम दो प्रोग्राम है। पहले तो हम क्या करेंगे, हेलो स्टूडेंट एक स्ट्रिंग है जिसको हम फाइल के अंदर लिखना चाहेंगे। फिर दूसरा प्रोग्राम बनाएंगे जिसमें हम यूज़र से डेटा लेंगे और वो फाइल के अंदर स्टोर करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं प्रोग्राम। प्रोग्राम बनाने के लिए सबसे पहले मैं नई फाइल ओपन करता हूँ। इस एम्प्टी फाइल को सेव करते हुए मैं इसका नाम कर देता हूँ file one dot C, file one dot C. अभी इस नाम की कोई फाइल पहले से एग्जिस्ट नहीं करती है। देखिए, अब इस प्रोग्राम में सबसे पहले तो मैं हेडर फाइल इंक्लूड करूंगा stdio.h। ये हेडर फाइल के अंदर फाइल से रिलेटेड बहुत सारे फंक्शंस हैं जो डिक्लेयर्ड हैं और सबसे बड़ी बात फाइल डेटा टाइप भी डिक्लेयर्ड है। यहाँ पर अब मैं मेन फंक्शन बना रहा हूँ और मेन फंक्शन के अंदर मैं फाइल के अंदर राइटिंग करने का कोड करना चाहता हूँ। तो मैं फाइल डेटा टाइप का इस्तेमाल करूँगा और इसका बनाऊँगा एक पॉइंटर, नाम रख लेते हैं FP। FP is file pointer. अब हम समझते हैं कि हमने ये किया क्या है, ये फाइल पॉइंटर हमने क्यों बनाया हुआ है। तो देखिए, ये है हमारी रैम और ये है हमारी हार्ड डिस्क। हमको क्या करना है, जब भी हमारा प्रोग्राम स्टार्ट होगा वो रैम में कुछ मेमोरी ले लेगा। लेट्स से ये हमारे प्रोग्राम की मेमोरी है। अब इस मेमोरी के अंदर हमने एक पॉइंटर वेरिएबल बनाया है जिसका नाम हमने रखा है एफपी। ये एक फाइल पॉइंटर है, फाइल टाइप का है। तो अब ज़रूरत क्या है, ज़रूरत क्या है फाइल टाइप के एक वेरिएबल के बनने की। यहाँ पर मान लीजिए एक फाइल है, चाहे वो पहले से बनी हो चाहे अभी हमको बनानी हो। अभी आप सपोज कर लीजिए एक फाइल है, फाइल का नाम हम कुछ रख लेते हैं, फाइल का नाम रख लेते हैं f1.txt। ठीक है, फाइल का नाम हो गया f1.txt। मैं क्या करूँगा, इस फाइल में डेटा राइट करूँगा। इसके लिए मुझे क्या करना पड़ता है, फाइल को ओपन करना पड़ता है। फाइल को ओपन करने का मतलब ये होता है फाइल को रिप्रेजेंट करने वाली एक इमेज रैम में लोड हो जाएगी। ठीक है, आप इसको बफर भी कह सकते हैं। ठीक है, ये वो इंटरमीडिएट लोकेशन है जहां पे हम राइटिंग करेंगे और बाद में ये पूरा कंटेंट फाइल में सेव हो जाएगा। तो फाइल को ओपन करने का मतलब है ये इनपुट बफर बना देना। This is called input buffer, या सिंपली अभी मैं बोलता हूं इसको बफर। ठीक है, तो हमें राइटिंग यहां करनी है, पर इसमें राइटिंग करने के लिए हमारे पास होना चाहिए एक फाइल टाइप का वेरिएबल। फाइल टाइप का ये वेरिएबल जिसको फाइल पॉइंटर करेगा पॉइंट। फाइल पॉइंटर हमने बनाया है, ये हमने नहीं बनाया, पर ये अभी बनना चाहिए। और हमने फाइल डेटा स्ट्रक्चर के बारे में पहले भी पढ़ा था और आज भी हमने देखा था।
ये देखिए फाइल डेटा स्ट्रक्चर है, यानी फाइल स्ट्रक्चर के अंदर कई सारे वेरिएबल्स हैं जिसमें से एक पॉइंटर है बफर। ये जो बफर पॉइंटर है, मैं इसी की बात कर रहा हूँ। ये बफर पॉइंटर कहाँ पर है? फाइल वेरिएबल के अंदर, ठीक है, जो पॉइंट कर रहा होगा इस बफर को, या हम कह सकते हैं इस फाइल को। ये फाइल को ही रिप्रेजेंट कर रहा है। तो क्या आपको समझ में आया ये क्या है? ये चीज़, ये है फाइल टाइप का एक वेरिएबल। अब आप समझते हैं पॉइंटर जिस टाइप का होता है उसी टाइप के वेरिएबल का एड्रेस कंटेन करता है। तो एफपी अगर फाइल टाइप का पॉइंटर है तो फाइल टाइप के वेरिएबल को ही पॉइंट करेगा। और फाइल स्ट्रक्चर अभी आपने देखा उसके अंदर एक बफर नाम का वेरिएबल है, ये पॉइंटर वेरिएबल है, तो ये पॉइंट करेगा इस बफर को। अब मैं जो भी राइटिंग करूँगा ना, यहाँ राइटिंग करूँगा, और जब बफर फुल हो जाएगा तो ये डेटा कहाँ चला जाएगा? ये डेटा चल जाएगा फाइल में। बफर अगर फुल नहीं भी हुआ है तो फाइल को जब हम क्लोज करेंगे, क्लोज ऑपरेशन हम परफॉर्म करेंगे, तो ये पूरा का पूरा डेटा फाइल में हो जाएगा स्टोर। अब जरा हम कोडिंग देखते हैं कि ये कैसे बनेगा। हमें सबसे पहले तो क्या बनाना है, इस फाइल को ओपन करना है, मतलब ये बफर बनाना है, और इस बफर को पॉइंट करने के लिए पहले हमें फाइल टाइप का वेरिएबल बनाना है, उसके अंदर ये पॉइंटर इसको पॉइंट कर लेगा। पर इतना सब आपको हेडेक लेने की ज़रूरत नहीं है, आपको एक छोटा सा काम करना है। आपको करना ये है कि आप ओपन नाम के एक फंक्शन को, सॉरी एफ ओपन नाम के एक फंक्शन को कॉल करिए, और इस फंक्शन में पहले आर्ग्यूमेंट के रूप में फाइल का नाम पास कर दीजिए, जैसे F one dot T X T, जिस फाइल को आप ओपन करना चाहते हैं। और इसमें फाइल ओपनिंग मोड्स आप बता दीजिए। फाइल ओपनिंग मोड्स मैं अपने अगले लेक्चर में कवर करूंगा, आप अभी इसकी टेंशन मत लीजिए। अभी आप सम, सिंपली समझ लीजिए कि मैंने दो स्ट्रिंग इस फंक्शन में पास करी है। पहली स्ट्रिंग फाइल का नाम है, दूसरी स्ट्रिंग फाइल के ओपनिंग मोड्स में से एक लिखा है मैंने। सारे फाइल ओपनिंग मोड्स स्ट्रिंग के रूप में रिप्रेजेंट होते हैं, जैसे कि डबल कोट्स में मैंने डब्ल्यू लिखा है, ये राइट मोड कहलाता है। लेकिन बाकी के मोड्स हम अगली क्लास में, अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। अभी एफ ओपन फंक्शन ने क्या किया? एफ ओपन फंक्शन ने न केवल इस फाइल के फाइल को रिप्रेजेंट करने वाले बफर को बनाया, बल्कि फाइल टाइप के वेरिएबल को भी बनाया, जिसके अंदर बफर पॉइंटर ने इस को पॉइंट भी किया। यानी ये सारा जो काम हो रहा है ये किसने कर दिया? एफ ओपन फंक्शन ने। और बदले में क्या रिटर्न किया? एड्रेस। किसका एड्रेस रिटर्न किया? इस बफर का, सॉरी इस फाइल का। ठीक है, ये फाइल टाइप के वेरिएबल का एड्रेस रिटर्न किया एफ ओपन ने। तो एफ ओपन ने ये भी बनाया था और ये भी बनाया था, दोनों काम करे थे।
तो ये अगर रिटर्न कर रहा है तो इसको रखूं किसमें? ऑब्वियसली एफपी में। एफपी क्या है? फाइल पॉइंटर, ठीक है। अब फाइल पॉइंटर के थ्रू सब कुछ एक्सेस हो जाएगा। अगर फाइल एग्जिस्ट नहीं करती है तो नई फाइल F1 नाम की क्रिएट हो जाएगी और फिर ओपन हो जाएगी। एग्जिस्ट करती है तो वही फाइल ओपन हो जाएगी जिसका नाम f1.txt, लेकिन उसके अंदर का पूरा कंटेंट पहले इरेज हो जाएगा। ये क्यों होता है? ये फाइलिंग, फाइल ओपनिंग मोड्स पे डिपेंड करता है, जिसके बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ। अब हमारे पास फाइल पॉइंटर के अंदर फाइल टाइप के वेरिएबल को पॉइंट करने के लिए एड्रेस रखा हुआ है। अब मुझे क्या करना है, मुझे सिर्फ ये करना है कि चेक करूँ कि कहीं फाइल ओपन हो पाई है या नहीं हो पाई है। अगर फाइल ओपन नहीं हो पाई है किसी भी कारण से तो एफपी में आ गया होगा नल। तो यदि मैं ये चेक कर लूँ कि एफपी में नल है क्या, अगर एफपी में नल है तो इसका मतलब है फाइल ओपन नहीं हो पाई है। तो हम प्रिंट करा दें फाइल can not open, जो भी रीज़न हो। और यहाँ पर लिख देते हैं एग्जिट वन। एग्जिट एक प्री डिफाइंड फंक्शन है, ये प्रोग्राम को टर्मिनेट करेगा। वन इंडिकेट कर रहा है इसमें कि एबनॉर्मल टर्मिनेशन है, कुछ प्रॉब्लम की वजह से हम, हमने इस प्रोग्राम को टर्मिनेट कराया है। अगर इफ़ कंडीशन ट्रू हो जाती है तो एग्जिट हो जाएगा, प्रोग्राम एंड हो जाएगा, और इफ़ कंडीशन अगर ट्रू नहीं होती तभी आप इफ़ ब्लॉक के बाहर आ पाओगे। तो यहाँ पर अब मुझे फाइल में राइटिंग परफॉर्म करनी है, तो मैं सिंपली एक फंक्शन को यूज़ करता हूँ। सबसे पहले मैं क्या कंटेंट राइट करना चाहता हूँ वो कैर टाइप के एक एरे के अंदर रख लेता हूँ। मैंने रखा हेलो स्टूडेंट्स, यही हमको राइट करना था। इसके बाद हमने लिखा एक लूप। अच्छा, लूप चलाना है, इसके लिए मेरे को एक वेरिएबल और लेना पड़ेगा, लेट से आई। लूप के लिए मैंने लिखा I assign zero, I less than, अच्छा आई की वैल्यू लेस देन होनी चाहिए किससे, S T R L E N function हम कॉल कर रहे हैं और इसमें पास कर रहे हैं एस। मतलब ये जो स्ट्रिंग है हेलो स्टूडेंट्स, इसकी जो लेंथ है वो कितनी है, तो मैं काउंट कर सकता हूँ। हेलो मतलब पाँच तो ये हो गए, स्पेस छः हो गए, सात आठ नौ दस ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, फोर्टीन, फोर्टीन कैरेक्टर्स हैं इसके अंदर, तो फोर्टीन आया होगा, तो ज़ीरो से थर्टीन यानी फोर्टीन टाइम्स ये लूप चलेगा। इसके बाद आई को इंक्रीमेंट करते जाए और हर बार मैं एफ पुट सी नाम का फंक्शन कॉल करूं जो कंटेंट को, किस कंटेंट को, एस आई को राइट करे, किस फाइल में, जो एफ पी द्वारा हम हैंडल कर पा रहे हैं। तो देखिए ये एफ पुट सी फंक्शन का हेडेक है कि वो एफ पी का इस्तेमाल करके कैसे बफर में राइटिंग परफॉर्म करेगा। हमें सिर्फ ये करना है कि एफ पुट सी को वो कैरेक्टर देना है जो हमें फाइल में राइट करवाना है। एस आई मतलब पहले एस ज़ीरो, फिर एस वन, फिर एस टू, क्योंकि लूप चल रहा है, तो हर बार एफ पुट सी एक कैरेक्टर को फाइल में राइट कर पाता है और ये रिपीटेडली कॉल हो रहा है फोर्टीन टाइम्स, तो फोर्टीन कैरेक्टर्स राइट हो जाएंगे। और ऐसा करने के बाद हम लिखते हैं F close function. F close function के अंदर भी मुझे फाइल पॉइंटर पास करना होगा। एक बार फाइल ओपन हो जाती है तो फाइल को रिप्रेजेंट करने के लिए, हैंडल करने के लिए ये फाइल पॉइंटर ही काम आएगा। जितने भी फंक्शन हम कॉल कर रहे हैं, चाहे वो एफ पुट सी हो या एफ क्लोज फंक्शन हो, एफ पी उसमें पास करना ज़रूरी है, तभी उन फंक्शन को पता चलेगा कि कौन सी फाइल की हम बात कर रहे हैं। एफ क्लोज फंक्शन से क्या होता है, अगर ये जो बफर हमने अभी बनाया था, इस बफर में डेटा राइट हुआ है पर बफर अभी फुल नहीं हुआ है। देखिए जब बफर फुल हो जाता है ना, हो सकता है कि मैं बहुत सारा कंटेंट फाइल में राइट करना चाहता हूँ, बफर का साइज़ लिमिटेड होता है, तो जैसे मैं कुछ राइटिंग के लिए डेटा देता हूँ तो पहले बफर में जाता है और बफर जैसे ही फुल हो जाता है, अभी कंटेंट और राइट करना है मेरे को, लेकिन बफर फुल हो गया है, तो बफर का पूरा डेटा कहाँ चला जाता है, फाइल में। बफर खाली हो जाता है, फिर अगला डेटा मैं एंटर कर पाता हूँ। एट लास्ट अगर मान लीजिए बफर में डेटा तो हमने राइट किया लेकिन बफर पूरा फुल नहीं हो पाया और हमारा काम ख़त्म हो चुका है, अब हमें और कुछ राइट नहीं कराना है, तो बफर का डेटा फोर्सफुली फाइल में राइट कराने के लिए हम क्लोज फंक्शन कॉल करते हैं। तो ये जो एफ क्लोज फंक्शन है, इसके चलते ही न केवल डेटा बफर से फाइल के अंदर चला जाएगा, बल्कि ये जो बफर को मेमोरी मिली हुई है ये भी रिलीज़ हो जाएगी, ये फाइल टाइप का जो वेरिएबल बना है ये भी रिलीज़ हो जाएगा, यानी एफ पी अब इस वेरिएबल को पॉइंट नहीं कर रहा होगा। इसी वजह से आप अब फाइल रिलेटेड ऑपरेशन इस पर परफॉर्म नहीं कर सकते एक बार एफ क्लोज फंक्शन को चला दिया तो। इसके बाद मैं गेट सी एच लगा देता हूँ, जिसकी कोई खास ज़रूरत नहीं है, लेकिन अब अगर इस प्रोग्राम को चलाऊंगा तो क्या होगा, F one dot T X T नाम की फाइल जो कि अभी एग्जिस्ट नहीं करती है वो बन जाएगी। तो सबसे पहले तो ये F one dot T X T नाम की फ़ाइल कहाँ बनेगी। जब भी आप फाइल यहाँ ओपन करते हैं तो देखिए मैंने सारे कोड ब्लॉक्स प्रोग्राम्स नाम से एक फोल्डर है, उसके अंदर सब कुछ सेव कर रहा हूँ, सारे प्रोग्राम जहाँ मैं सेव करता हूँ। तो ये पुराने सारे प्रोग्राम्स भी हैं। अभी आप देख सकते हैं इसमें फाइल वन डॉट सी नाम से भी मैंने बनाया होगा। ये देखिए फाइल वन डॉट सी अभी जो हम बना रहे हैं प्रोग्राम वो ये डॉट सी फाइल है। डॉट ओ फाइल का मतलब है, होता है ऑब्जेक्ट फाइल, और डॉट ई एक्स सी फाइल मतलब हमारा सॉफ्टवेयर एग्जीक्यूटिबल फाइल। तो जब मैं इसको बिल्ड करता हूँ तो ये डॉट ओ फाइल और डॉट ई एक्स सी फाइल बनती हैं। तो मैं अब इसको बिल्ड और रन करने वाला हूँ, और देखिएगा साथ ही साथ यहाँ पर दूसरी फाइल भी बन जाएगी जिसका नाम क्या रखा है हमने, F one. F one dot T X T भी इसी फोल्डर में बनेगा। तो मैं आपको ये फोल्डर भी साथ में दिखाना चाहता हूँ और यहाँ पे रन भी करना चाहता हूँ, ठीक है। तो पहले मैं इस फोल्डर को ओपन कर लेता हूँ। देखिए मैं दोनों आपको स्क्रीन साइमल्टेनियसली दिखाना चाहता हूँ। मैं यहाँ पे बिल्ड और रन करूँगा और यहाँ पर देखिए ये आपको file one dot C file दिख रही है। अभी मैं इसको बिल्ड और रन करने वाला हूँ। ये बिल्ड एंड रन का ऑप्शन है। आप देखिएगा जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ, आप यहाँ पर देखिएगा फाइल वन डॉट सी, ये फाइल वन डॉट ओ बने और file one dot E X E भी बनी और नीचे देखिए F one dot T X T file भी बनी। आउटपुट तो स्क्रीन पे कुछ दिखने वाला नहीं है क्योंकि हमने कुछ भी स्क्रीन पे प्रिंट एफ करके आउटपुट नहीं लिया है, लेकिन एक बात कंफर्म है कि F one dot T X T में कंटेंट राइट हो चुका है। अभी मैं इसको प्रोग्राम को बंद कर देता हूँ और F one dot T X T file को ओपन करता हूँ। आप देख सकते हैं F one dot T X T file के अंदर हेलो स्टूडेंट्स राइट हो चुका है। अभी हमने जो राइटिंग परफॉर्म करी उसमें आ, हम समझ सकते हैं कि हेलो स्टूडेंट्स राइट किया, लेकिन अगर यूज़र से एंटर कराना होता तो हम कैसे कराते? तो पहले हम यूज़र से एंटर करा लेते। जैसे हम यहाँ पर मैसेज लिखते print F enter a string, ठीक है, और जो स्ट्रिंग एंटर की जाती उसे हम पहले एस नाम के एरे में रख लेते। तो ये जो एस एरे है इसका साइज़ हम कुछ मेंशन कर देते, लेट से हंड्रेड, और ये हटा देता हूँ। तो अब ये सेम प्रोग्राम है, लेकिन अब यूज़र से हमने स्ट्रिंग एंटर करा ली है और कोडिंग करने का तरीका वही है, जब तक स्ट्रिंग की लेंथ है तब तक ये लूप चलेगा। अभी मैं एक एक्स्ट्रा काम ये करने वाला हूँ कि यहाँ पर एफ क्लोज के पहले भी एक गेट सी एच लगा देता हूँ। ये भी इंटेंशनली लगा रहा हूँ क्योंकि फाइल में राइटिंग एक एक करके होती जाएगी, या आप कहें तो मैं लूप के अंदर भी लगा सकता हूँ, लेकिन फ़िलहाल मैंने लूप के बाहर लगाया है गेट सी एच। तो एफ क्लोज फंक्शन चलने से पहले एक बार गेट सी एच चलेगा। ठीक है, मैं इस बात को आपको समझाता हूँ, लेकिन अभी फाइल पहले से भले ही बनी हुई है, लेकिन डब्ल्यू मोड में ओपन किया है, राइट मोड में ओपन किया है, तो पुरानी फाइल इरेज हो जाएगी। तो मैं एक बार फिर इसको कंपाइल रन करके आपको बताता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये फाइल बनी हुई है, लेकिन वो पुराना कंटेंट सब कुछ इरेज कर देंगे। मैंने इसको बिल्ड एंड रन किया तो यहाँ पर आउटपुट स्क्रीन पे आ रहा है एंटर अ स्ट्रिंग। अब मैं स्ट्रिंग एंटर कर रहा हूँ, my name is Saurabh Shukla. ठीक है, अब इसमें नंबर ऑफ कैरेक्टर्स ज़्यादा हो गए हैं, तो जितने कैरेक्टर्स हैं उतनी बार ये लूप चलेगा। अभी फ़िलहाल क्या है सिचुएशन, मैंने एंटर किया, उसके बाद स्क्रीन रुकी हुई है क्योंकि गेट सी एच चल रहा है। ये कौन सा वाला गेट सी एच चल रहा है? ये वाला गेट सी एच चल रहा है। ठीक है, लाइन नंबर 16 वाला। ये जो गेट सी एच है ना, ये गेट सी एच के कारण अभी स्क्रीन रुकी है। तो क्या फाइल बन चुकी होगी? हाँ, फाइल तो बन चुकी है, उसके अंदर डेटा राइट हो चुका है क्या? अगर ये देखना चाहते हैं तो अभी हम फाइल को ओपन करके देखेंगे। ये फाइल को मैं ओपन कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं फाइल के अंदर अभी कुछ भी डेटा नहीं है। क्यों? क्योंकि अभी सारा डेटा बफर में है और अभी हमने फाइल को क्लोज नहीं करा है। तो अभी मैं इसको बंद करता हूँ और जैसे ही मैं की प्रेस करूँगा गेट सी एच का काम खत्म हो जाएगा और क्लोज फंक्शन चल जाएगा। मैंने एंटर किया, ये एंटर की प्रेस कर लिए, मतलब एफ क्लोज चल गया। अब दोबारा जो दूसरा गेट सी एच है उसके कारण स्क्रीन रुकी हुई है, लेकिन हम अगर फाइल के कंटेंट पे नज़र डालें तो फाइल के अंदर कंटेंट राइट हो चुका है, my name is Saurabh Shukla. तो एफ क्लोज फंक्शन का इंपॉर्टेंस हमको यहाँ पे समझ में आ रहा है। और हमने दो प्रोग्राम्स बना लिए, एक प्रोग्राम जिसमें कि हमने हेलो स्टूडेंट्स राइट किया था, दूसरा प्रोग्राम जिसमें कि हमने यूज़र से स्ट्रिंग लेके राइट किया। हमने फंक्शन पढ़ा एफ पुट सी। अभी हमें आगे की वीडियोस में रीड करना भी सीखना है और भी कई सारे फाइल से रिलेटेड फंक्शंस के बारे में पढ़ना है। फाइल ओपनिंग मोड्स लेकिन हमारा अगले लेक्चर का मेजर कंसर्न होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसे Like करिए। यदि आपको ऐसा लगता है कि ये वीडियो बहुत यूज़फुल है तो आप इसे फेसबुक वॉल पे भी Share करिए, क्योंकि जैसे आपको ये यूज़फुल लगा है बहुत सारे लोगों की ये रिक्वायरमेंट होगी, तो सब तक हम एक भलाई का काम करें कि सब तक ये वीडियो पहुंचाए। मेरा उद्देश्य ये है कि मैं फ्री ऑफ कॉस्ट जितने ज़्यादा टेक्निकल वीडियो लेक्चर्स बना सकता हूँ मैं बनाऊँ और लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करूँ, ताकि सीखने में कोई बैरियर ना हो। सबसे बड़ा बैरियर सीखने में होता है लैंग्वेज, यानी कई लोगों को इंग्लिश लैंग्वेज में वो चीज़ इतने अच्छे से समझ में नहीं आती जितने वो हिंदी में कंफर्टेबल है। इसीलिए मैं चाहता हूँ कि हिंदी में ये लेक्चर्स को आप जितना स्प्रेड कर सकते हैं, मेरे मिशन को इसमें बल मिलेगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हम पहुँचा सकेंगे। यदि आप चाहें कि बहुत सारे जो दूसरे वीडियोस मैंने अपलोड करे हैं उसकी लिस्ट आपको एक साथ मिल जाए तो आप मेरी वेबसाइट पर विजिट करिए www.mysirg.com। इस वेबसाइट को भी आप Share कर सकते हैं अपने फेसबुक वॉल पे। यदि आपको आप देखेंगे इस साइट को तो इसमें आपको C, C plus plus, Java, P H P, D B M S, data structure, programming exercise, ये सारे वीडियोस मिलने वाले हैं इन सभी पर। और मैं डेली उसमें एक वीडियो अपलोड कर रहा हूँ अभी फ़िलहाल, और जितने वीडियोस अपलोड हो चुके हैं उसकी लिस्ट है, जो रिसेंटली अपलोड हुए हैं उसकी लिस्ट अलग है, जो अपलोड होने वाले हैं उसकी लिस्ट अलग है। तो आप इस वेबसाइट को ज़रूर विज़िट करिए और इस चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE करिएगा ताकि आपको जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूं उसकी जानकारी तुरंत मिलती रहे। Thank you.